मत हो परेशान, हर समस्या का होगा समाधान। CM Yogi का लगा Janta Darbar, 200 लोगों की सुनी फरियाद। नमस्कार, कैपिटल टीवी में आपका स्वागत है और मैं आपके साथ प्रिया बिष्ट। अब वक्त हो चला है ऐसे मुद्दों पर विस्तार से बात करने का जो जनता, राज्य, देश और पूरी दुनिया पर असर डालते हैं। आज के समय में उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ को कौन नहीं जानता है। ये दिग्गज नेताओं में से एक माने जाते हैं। जब से योगी जी ने उत्तर प्रदेश की सत्ता संभाली है, उन्होंने काफी कुछ अच्छे-अच्छे काम किए हैं। ये एक ऐसे सीएम है जो आम जनता की बात खुद जाकर सुनते हैं और जनता की समस्या का निवारण करते हैं। इसी कड़ी में CM Yogi गोरखपुर पहुंचे। Janta Darbar में CM Yogi ने 200 लोगों की फरियाद सुनी और जल्द से जल्द समाधान करने के निर्देश दिए। तो आज CM Yogi के लगे इसी Janta Darbar पर विस्तार से बात करते हैं और जानते हैं कैसे कर रहे CM Yogi जनता की समस्याओं का समाधान। मत हो परेशान, हर समस्या का होगा समाधान। ये बोल हैं सूबे के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ के, जो हर एक प्रदेशवासी को राहत की सांस देते हैं। योगी राज की हर एक राज्य में चर्चा होती है, जहां जनता के लिए लगातार विकास हो रहा है और साथ ही साथ अपराध का सफाया भी हो रहा है। योगी की जीरो टॉलरेंस नीति का ऐसा असर है कि हर राज्य में अपराध होने पर CM Yogi एक्शन को याद किया जाता है। बुलडोजर और एनकाउंटर एक्शन की मांग की जाती है। क्यों? क्योंकि उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने जब से सत्ता संभाली है तब से ही राज्य की जनता के लिए लगातार काम किया है। उनकी सुरक्षा, स्वास्थ्य और विकास के लिए नए-नए कदम उठाए हैं और राज्य की जनता की परेशानियों को दूर करने के लिए CM Yogi खुद उनके बीच में जाते हैं और दरबार लगाकर उनकी समस्या सुनी जाती है और जल्द से जल्द उस समस्या का समाधान भी करते हैं। एक बार फिर से योगी गोरखपुर पहुंचे और शनिवार सुबह गोरखनाथ मंदिर में आयोजित Janta Darshan में CM Yogi ने लोगों से मुलाकात कर उनकी समस्या सुनी, उनकी परेशानियां सुनी। वहीं समस्या को लेकर आए लोगों से आत्मीयता से संवाद करते हुए कहा कि किसी को भी घबराने या परेशान होने की जरूरत नहीं है। हर पीड़ित व्यक्ति की शिकायत पर सुनिश्चित कार्रवाई करते हुए समस्या का समाधान कराया जाएगा। वहीं इस दौरान मुख्यमंत्री ने पास में मौजूद अधिकारियों को निर्देशित किया कि हर पीड़ित व्यक्ति समस्या पर संवेदनशीलता से ध्यान दे और उसका समयबद्ध और पारदर्शी निवारण किया जाए। आपको बता दें कि गोरखनाथ मंदिर परिसर के Mahant Digvijaynath Smriti Bhawan के सामने Janta Darshan आयोजित हुआ था, जहां मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने 200 लोगों की समस्याएं सुनी और अधिकारियों को उनका समाधान करने का निर्देश दिया, जहां कुर्सियों पर बैठाए गए लोगों तक मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ खुद पहुंचे, एक एक कर और इत्मीनान से सबकी समस्याएं सुनी, परेशानियां सुनी, उन्हें आश्वस्त किया कि वो सभी की समस्याओं का समाधान सुनिश्चित करेंगे। उनके रहते किसी को भी चिंता करने की आवश्यकता नहीं है। प्रार्थना पत्रों को उन्होंने अधिकारियों के हाथों में देते हुए निर्देश दिया कि हर समस्या का निस्तारण तीव्र, गुणवत्तापूर्वक और संतुष्टिप्रद होना चाहिए। कुछ लोग जमीन के विवाद को लेकर भी आए थे, वहीं तो जमीनी विवाद की शिकायत पर उन्होंने कठोर कानून कार्रवाई के निर्देश दिए। मुख्यमंत्री ने अफसरों को ये निर्देश भी दिया कि यदि किसी प्रकरण में पीड़ित को लगातार परेशानी का सामना करना पड़ रहा है तो इसकी भी जांच कर जवाबदेही तय की जाए। वहीं Janta Darshan में कुछ लोग इलाज में आर्थिक मदद की गुहार लगाने भी पहुंचे थे। मुख्यमंत्री ने उनसे कहा कि इलाज में धन की कमी बाधक नहीं होगी। इस पर उन्होंने अधिकारियों को निर्देशित किया कि इलाज में अस्पताल के एस्टीमेट की प्रक्रिया को जल्द पूर्ण कराकर शासन में भेजें। मुख्यमंत्री विवेकाधीन कोर्ट से इलाज के लिए पर्याप्त राशि दी जाएगी। कुछ महिलाएं अपने बच्चों को लेकर आई थी। मुख्यमंत्री ने बच्चों को दुलारा और आशीर्वाद दिया, उनकी पढ़ाई के बारे में पूछा और चॉकलेट गिफ्ट कर उन्हें खूब पढ़ने को प्रेरित किया। वहीं गोरखनाथ मंदिर प्रवास के दौरान मुख्यमंत्री ने सोमवार सुबह मंदिर परिसर का भ्रमण करते हुए अपने प्रिय स्वान कालू और गुल्लू को भी दुलारा और उन्हें बिस्किट खिलाया। आपको बता दें कि इससे पहले बीते हफ्ते भी CM Yogi ने जनता की समस्याएं सुनी थी, जहां अपने दो दिवसीय गोरखपुर प्रवास के दौरान मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने रविवार 10 दिसंबर 2023 की सुबह गोरखनाथ मंदिर में आयोजित Janta Darshan में करीब 300 लोगों से मुलाकात की और एक एक कर उनकी समस्याएं सुनी और निस्तारण के लिए आश्वस्त किया।
उनके प्रार्थना पत्र संबंधित अधिकारियों को देते हुए उन्हें अति शीघ्र निस्तारण के लिए जरूरी दिशा निर्देश दिए। इस दौरान CM Yogi ने बड़ी आत्मीयता से सभी लोगों को आश्वस्त किया कि उनके रहते किसी को भी चिंतित होने की आवश्यकता नहीं है, हर समस्या का समाधान कराया जाएगा। वहीं इस दौरान सीएम ने अधिकारियों को निर्देशित करते हुए कहा कि हर पीड़ित के साथ संवेदनशील रवैया अपनाया जाए और उसकी समस्या का समाधान कर उसे संतुष्ट किया जाए, इसमें किसी भी तरह की कोताही नहीं होनी चाहिए। मुख्यमंत्री ने कहा कि अगर कहीं कोई जमीन कब्जा या दबंगई कर रहा है तो उसके खिलाफ सख्त और कड़ी कानूनी कार्रवाई की जाए। हर पीड़ित की समस्या का निस्तारण निष्पक्ष रूप से उसकी संतुष्टि के अनुरूप किया जाना सुनिश्चित होना चाहिए। इस दौरान वहां पहुंचे ज्यादातर फरियादी भी मुख्यमंत्री के आश्वासन से संतुष्ट होते नजर आए थे। क्यों खास है CM Yogi का Janta Darbar? उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ अपनी लाख कामों और बिजी शेड्यूल के बाद भी Janta Darbar में शामिल होना नहीं भूलते। कुछ खास अवसरों को छोड़ दे तो CM Yogi की मौजूदगी में हमेशा ये दरबार लगता है, चाहे जो हो सभी को न्याय मिलता है। यहाँ देश के सबसे बड़े सूबे के मुखिया खुद तो खड़े रहते हैं, पर यहाँ आने वाले फरियादियों को सम्मान के साथ कुर्सियों पर बैठाया जाता है। एक तरफ जहां कोई भी व्यक्ति पद और कुर्सी पाने पर दूसरे लोगों के साथ अच्छे से व्यवहार करना भूल जाता है, वहीं देश के सबसे बड़े सूबे के मुखिया योगी आदित्यनाथ जनता को सर्वोपरि रखते हैं, सबसे ऊपर रखते हैं। जनता का सम्मान उनके लिए सब कुछ है। इसी का ध्यान रखते हुए सीएम Janta Darbar में खुद तो खड़े रहते हैं, लेकिन उनकी प्यारी जनता कुर्सी पर बैठी रहती है। इस दौरान सीएम का ये प्रयास रहता है कि सभी की समस्याएं सुनी जाए, इसीलिए वो खुद एक एक कर सभी फरियादियों के पास जाते हैं और उनकी समस्याएं सुनते हैं। आपको बता दें कि जब सूबे के मुखिया योगी आदित्यनाथ गोरखपुर के सांसद थे, तब से जन सुनवाई का कार्यक्रम चल रहा है। सुबह आठ बजे Janta Darbar का समय होता है, लेकिन एक दिन पहले से ही गोरखनाथ मंदिर में फरियादियों का आना शुरू हो जाता है। Janta Darbar में फरियादियों की भारी संख्या रहती है, कभी-कभी ये संख्या हजारों में पहुंच जाती है। CM Yogi का उद्देश्य अधिक से अधिक फरियादियों की समस्या जानना होता है। सीएम कभी 200 तो कभी 300 फरियादियों की समस्या सुनते हैं, परेशानियां सुनते हैं। ये आंकड़ा कभी भी 500 भी पहुंच जाता है। गोरखपुर में जब भी Janta Darbar लगता है तब उत्तर प्रदेश के कोने-कोने से फरियादी यहां पहुंचते हैं। इसके साथ ही उत्तर प्रदेश के बाहर के भी फरियादी यहां आते हैं। Janta Darbar में बिहार, पश्चिम बंगाल, उत्तराखंड सहित कई अन्य राज्यों के भी फरियादी यहां पहुंचते हैं। तो देखा आपने किस तरह CM Yogi जनता के लिए विकास के रास्ते खोलने के साथ ही खुद उनके पास जाकर उनकी समस्या सुन रहे हैं, उनकी परेशानियां सुन रहे हैं। आंकड़े और रिपोर्ट बताती हैं कि आज यूपी कहां से कहां पहुंच गया है, जहां अपराधियों पर तगड़े एक्शन का ग्राफ तेजी से बढ़ रहा है, जिसके चलते ही अपराध का ग्राफ तेजी से नीचे गिर रहा है। जहां यूपी के बड़े और औद्योगिक शहर लगातार विकास के नए आयाम गढ़ रहे हैं, तो जनपद भी किसी से पीछे नहीं है, जिन्हें अब तक सबसे पिछड़ा माना जाता रहा। पिछड़े जिले यूपी का ग्रोथ इंजन बनकर सामने आ रहे हैं। योगी राज में अपराध के साथ साथ लापरवाह अफसरों की भी हेकड़ी निकाली जा रही है। वहीं माफियाओं के साथ साथ खुद की पार्टी में अगर कोई दोषी पाया जाता है तो उसे भी कड़ी सजा मिलती है और सलाखों के पीछे पहुंचाया जाता है। ऐसे में देखा जाए तो योगी राज में उत्तर प्रदेश का उत्तम प्रदेश बनना तो तय है। स्पेशल स्टोरी में आज के लिए इतना ही। फिर पेश होंगे नए मुद्दे के साथ। बाकी तमाम खबरों के लिए देखते रहिए capital TV uttar pradesh. नमस्कार।